हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल अब पढ़ेगा इंडिया में। आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे जो हम लोगों ने प्लेटफॉर्म का जो करंट अफेयर का भी जो रिसेंटली बुक आया है, जिसमें 30 जुलाई 2021 तक अपडेट दिया हुआ है, उस वार्षिकांक 2021 के बुक से हम लोग practice set जो उसमें 30 practice set दिया हुआ है उसको हम लोग कवर कर रहे हैं। इसके पहले ऑलरेडी तीन सेट जो है वो अपलोडेड है, अगर आप नहीं देखें तो जाकर देख सकते हैं। यह हमारा उस सीरीज में आ, क्रम में आज चौथा सेट है। तो आइए अब इस सेट को शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को एक चीज़ और बता दूं, डेली मॉर्निंग में पाँच एम पे आप लोगों को डेली करंट अफेयर का क्लास प्रोवाइड करवाया जाता है। वो सीरीज भी आप लोग जाकर डेली देखिए, क्योंकि वो आपके आने वाली आगामी सारी परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा। तो चलिए अब बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो यह कह रहा है कि राष्ट्रीय तकनीकी शिक्षक प्रशिक्षण और अनुसंधान संस्थान का निदेशक जो है वो किसे नियुक्त किया गया है? तो यह नियुक्त किया गया है उषा नेटसन को। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number A, Usha Netson. Next है हमारा कि जापान का फुकुओका ग्रैंड पुरस्कार जो है वो किसे दिया गया है? तो यह दिया गया है किनको? पालागुम्मी साईनाथ को। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C, P Sainath यहाँ लिखा हुआ है। इनका पूरा नाम है पालागुम्मी साईनाथ, जो कि क्या है, एक पत्रकार हैं। वहीं इस पुरस्कार की अगर हम लोग बात करते हैं फुकुओका ग्रैंड पुरस्कार की, तो यह पुरस्कार जो है वो व्यक्तियों और संगठनों को एशियाई संस्कृति के संरक्षण में उनके काम के लिए दिया जाता है। अगर हम लोग बात पी साईनाथ की करते हैं तो इन्हें 2001 में संयुक्त राष्ट्र के खाद्य एवं कृषि संगठन का बोर्मा पुरस्कार भी दिया गया है और 2007 में एशियाई पत्रकारिता में उत्कृष्ट योगदान के लिए रेमन मैग्सेसे पुरस्कार से भी सम्मानित किए जा चुके हैं। आगे कह रहा है कि डोपिंग प्रतिबंध पाने वाली पहली महिला क्रिकेटर कौन बनी है? तो ये पहली महिला क्रिकेटर हैं, इसलिए क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उनका नाम है अंशुला राव। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number D, Anshula Rao, और इन पे चार साल का बैन लगाया गया है। नेक्स्ट है हमारा anomalies in law and justice नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो यह है एन बी रमना। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number B, N V Ramana, जो कि अभी भारत के तत्कालीन अड़तालीसवें मुख्य न्यायाधीश भी हैं। नेक्स्ट है हमारा झारखंड राज्य क्रिकेट संघ ने किस शहर में एक अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम बनाने का निर्णय लिया है? तो यह लिया है बोकारो में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, बोकारो। और यह जो है वो झारखंड का तीसरा अंतर-, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम होगा। इससे पहले रांची और जमशेदपुर में झारखंड में दो अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम मौजूद हैं। वहीं अगर हम लोग बात झारखंड की करते हैं तो झारखंड से याद रखिएगा, झारखंड जो है वो मिड डे मील वर्कर के वेतन में बढ़ोतरी किया है और साथ ही साथ हुक्का बार पर रोक लगाने की भी घोषणा किया है। नेक्स्ट कह रहा है भारतीय राष्ट्रीय फिल्म संग्रहालय ने किस फिल्म के मूल कैमरा निगेटिव को अपने कलेक्शन में शामिल करने की घोषणा किया है? यह किया है फिल्म पीके का। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number A, PK.
नेक्स्ट कह रहा है कि ड्री नामक कृषि त्यौहार जो है वो अपतानी जनजातियों के द्वारा किस राज्य में मनाया जाता है। पहले तो यही याद रखिएगा किस जनजातियों के द्वारा मनाया जाता है, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। और यह जनजातियां हैं कहाँ की? अरुणाचल प्रदेश के हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C, Arunachal Pradesh. यह एक कृषि त्यौहार है जो कि प्रतिवर्ष जुलाई माह में मनाया जाता है। अरुणाचल प्रदेश की बात करते हैं तो अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री का नाम है पेमा खंडू और यहाँ के गवर्नर का नाम है बी डी मिश्रा। नेक्स्ट कह रहा है कि किस राज्य में उत्पादित भालिया गेहूं, जिसको कि जीआई टैग भी दिया गया है, उसका निर्यात जो है वो केन्या और श्रीलंका में किया गया है। तो भालिया गेहूं कहाँ का है जिसको जीआई टैग दिया गया है? गुजरात का है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, गुजरात। साथ ही साथ गुजरात से याद रखिएगा, गुजरात का पेठापुर ब्लॉक प्रिंटिंग को भी जीआई टैग दिया गया है। जीआई टैग की अगर हम लोग बात करते हैं तो भारत का जो पहला जीआई टैग है वो दार्जिलिंग की चाय को 2004-5 में दिया गया है और जीआई टैग का जो पंजीकरण होता है वो 10 वर्षों तक मान्य होता है। वहीं अगर हम लोग गुजरात की बात करते हैं तो गुजरात से करंट का क्वेश्चन याद रखिएगा, पहली रो पैक्स फेरी सेवा की शुरुआत जो है वो गुजरात में ही हुई है। नेक्स्ट कह रहा है लेमोरी एलिफेंट रिजर्व जो है वो किस राज्य में प्रस्तावित है? तो लेमोरू एलिफेंट रिजर्व जो है वो छत्तीसगढ़ में प्रस्तावित है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number D, Chhattisgarh. Chhattisgarh से याद रखिएगा भारत की पहली राज्य स्तरीय ई लोक अदालत की शुरुआत भी छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा की गई है। राष्ट्रीय जनजातीय नृत्य महोत्सव का आयोजन जो है वो रायपुर छत्तीसगढ़ में किया गया है और भारत में सर्वाधिक गरीबी दर भी छत्तीसगढ़ में ही है। नेक्स्ट कह रहा है कि किस देश के राष्ट्रपति जोवेनल मोइस की हत्या कर दी गई? तो वो कहाँ के राष्ट्रपति थे? हैती के। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, ये कैरेबियन देश है हैती, जिसकी राजधानी है पोर्ट ओ प्रिंस। नेक्स्ट कह रहा है कि जापान ने किस शहर में ओलंपिक खेलों की समाप्ति तक आपातकाल लगाया था? तो यह लगाया था टोक्यो में, क्योंकि आप लोगों को पता होगा जो बत्तीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक है वो टोक्यो में अभी संपन्न हुआ है। साथ ही साथ याद रखिएगा तैंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक जो है वो 2024 में पेरिस फ्रांस में खेला जाएगा और चौंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक जो है वो 2028 में लॉस एंजलिस अमेरिका में खेला जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है कि जीआई टैग प्राप्त तमिलनाडु के मदुरे मल्ली फूल, मदुरे मल्ली फूल कहाँ का है? तमिलनाडु का है, जिसको कि जीआई टैग मिला हुआ है, का निर्यात जो है वो किन देशों को किया गया है? तो यूएसए को भी किया गया है और यूएई को भी किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, ए और बी दोनों को। यह है कहाँ का मदुरे मल्ली फूल? यह तमिलनाडु का है, जिसको कि जीआई टैग मिला है। साथ ही साथ तमिलनाडु के और भी कुछ अन्य प्रोडक्ट्स हैं जिनको जीआई टैग दिया गया है, जैसे कि कंदानगी साड़ी, डिंडीगुल ताले, ईरोड हल्दी, तिरुभुवन सिल्क साड़ी, यह सब तमिलनाडु का है जिसको कि जीआई टैग प्राप्त है।
नेक्स्ट कह रहा है कि टोक्यो ओलंपिक खेलों में निशानेबाजी के लिए भारत से किसे जूरी नियुक्त किया गया है? तो उनका नाम है पवन सिंह। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C Pawan Singh. वहीं टोक्यो ओलंपिक की बात करते हैं तो टोक्यो ओलंपिक का अभी समापन हुआ है, जिसमें भारत जो है वो सात मेडल लेकर आया है, जिसमें एक गोल्ड, दो सिल्वर और चार ब्रॉन्ज मेडल शामिल है। और वहीं अगर हम लोग बात करते हैं प्रथम स्थान की तो अमेरिका जो है वो 113 मेडल के साथ प्रथम स्थान पर रहा है। नेक्स्ट कह रहा है कि नासा के किस अंतरिक्ष यान ने शनि ग्रह के उपग्रह टाइटन के वायुमंडल में मीथेन गैस की उपस्थिति का पता लगाया है? तो यह कौन सा अंतरिक्ष यान है, उसका नाम है कैसिनी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। वहीं अगर हम लोग नासा की बात करते हैं तो नासा का फुल फॉर्म होता है the National Aeronautics and Space Administration, जिसकी स्थापना जो है वो 1958 में किया गया था और इसका हेडक्वार्टर जो है वो वाशिंगटन डीसी में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15, कह रहा है कि किस देश ने इस माह के अंत तक अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन मॉड्यूल लॉन्च करने की घोषणा किया है? तो यह किस देश ने किया है? रसिया ने किया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, रूस ने। रूस से याद रखिएगा, रूस जो है वो पहली बार पानी के अंदर स्पेस टेलीस्कोप को स्थापित किया है, जो कि न्यूट्रिनो की खोज करेगा। साथ ही साथ जानवरों के लिए दुनिया का पहला वैक्सीन तैयार करने वाला भी देश रसिया बना है। नेक्स्ट कह रहा है भारत के किस राज्य में जीका वायरस के संक्रमण की पुष्टि हुई है? तो जीका वायरस के संक्रमण की पुष्टि हुई है केरल में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, केरल। आप लोगों को याद ही होगा कि भारत में कोरोना वायरस का भी पहला केस जो है वो केरल में ही मिला था। साथ ही साथ केरल से अन्य भी कुछ करंट्स के क्वेश्चंस आपको याद रखने हैं, जैसे कि बर्ड फ्लू को भी राज्य आपदा घोषित किया है केरल। भारत का पहला लेबर मूवमेंट म्यूजियम खोला गया है केरल में। ट्रांसजेंडर को एनसीसी में प्रवेश की मंजूरी दिया है केरल। सब्जियों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य तय करने वाला भारत का पहला राज्य बना है केरल। बड़े होटलों को उद्योग का दर्जा देने का भी फैसला केरल के द्वारा ही लिया गया है। नेक्स्ट कह रहा है कि हौसला नामक कार्यक्रम जो है वो किस राज्य संघ या क्षेत्र में शुरू किया गया है? तो हौसला नामक कार्य जो है वो कहाँ किया गया है? जम्मू कश्मीर में शुरू किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, Jammu Kashmir. और हौसला योजना जो है वो महिलाओं के विकास को प्रोत्साहित करेगा और साथ ही साथ महिला उद्यमिता को बढ़ावा देगा। वहीं अगर हम लोग जम्मू कश्मीर की अगर बात करते हैं तो जम्मू कश्मीर से याद रखिएगा, जम्मू कश्मीर में सतर्क नागरिक मोबाइल ऐप भी लॉन्च किया गया है और सुपर 75 छात्रवृत्ति योजना भी शुरू किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है आईसीएस तुकारामी का नामकरण 26/11 के नायक जो तुकाराम ओंबले थे उनके नाम पर किया गया है, यह किसकी प्रजाति है? तो यह जो है वो एक मकड़ी की प्रजाति है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टी, मकड़ी की प्रजाति है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा जल विद्युत बांध यानी हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट जो है वो किस देश ने बनाया है? तो यह बनाया है चाइना ने। आप लोगों को याद होगा कि भारत मतलब दुनिया का जो पहला सबसे बड़ा जल विद्युत बांध है वो भी चाइना के द्वारा ही बनाया गया है। अगर हम लोग बात करते हैं दूसरे दुनिया के दूसरे सबसे बड़े जल विद्युत बांध का, तो उसका नाम है बहेतन बांध। इसका संचालन जो है वो चाइना के द्वारा शुरू किया गया है। यह जो बहेतन बांध है यह जिंसा नदी पर है, जो कि यांतांगी नदी, जो कि एशिया की सबसे लंबी नदी है, उसकी एक सहायक नदी है। इसमें 16,000 मेगावाट की कुल स्थापित क्षमता के साथ इसको बनाया गया है। और साथ ही साथ आप लोग याद रखिएगा, चीन की जो यांतगी नदी पर स्थित जो थ्री जॉर्सस डैम है वो दुनिया का सबसे बड़ा हाइड्रो पावर डैम है, वो जिसका परिचालन जो है वो 2003 में शुरू किया गया था। नेक्स्ट कह रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय संसदीय दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय संसदीय दिवस जो है वो 30 जून को मनाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, 30 जून को मनाया जाता है। और इस दिवस की जो स्थापना है वो 2018 में संयुक्त राष्ट्र महासभा प्रस्ताव के माध्यम से किया गया था। तो यह था हमारा आज का वीडियो। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ इस वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिल रहा है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। अभी तक आप इस चैनल पर नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। Thanks for watching.